ये है सोशल मीडिया निट वार्क और आप देख रहे हैं आईसे नियूस सत्य सती पिश्वस्निया नमस्कार आईसे नियूस में आपका हार्दिक स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ मीनल व्यास मध्यान भोजन के रूप में बच्चों को एक समय का परियाप्त भोजन भी उपलब्द ना करा पाने के लापरवाही से भरा मामला ग्राम रतनपुर तुम्डी से निकल कर सामने आया है सबसे चुकाने वली बात यह है कि स्कूलों में मिड्डे मील के नाम पर बच्चों का पोशन आहार प्रदान करने का दावा जहां सरकार करती है वहीं जिम्यदार घुटाले के रूप में बच्चों का भोजन तक भी नहीं छोड़ते हैं सुत्रों से प्राप्त जानकारी के शास्किय माध्यमिक शाला रतनपुर तुम्डी में मध्यान भूजन को लेकर भारी अन्यमिताएं की जा रही है जब इस सम्मन में स्कूल का दौरा किया गया तो लगबख 85 बच्चों के लिए डेड़ से 2 किलो आटे की रोटी बना कर ही काम चलाया जा रहा था इसके अलावा भी जो मेन्यू बच्चों के पोशन आहार में दिया जाना चाहिए वह ना तो सुचारू रूप से दिया जा रहा है और ना ही नियमों का पालन किया जा रहा है क्या जिमिदार बच्चों के पोशन के साथ इस प्रकार समझाता कर सकते ह अब देखने वाली बात होगी कि क्या प्रशासन इस और ध्यान दे पाता है। का ओनली भोजन बन रहा है क्या 85 बच्चे भोजन कर सकते हैं क्या यह हम देखकर आये हैं कि रिकोर्डिंग करी हमने अलडी और उनसे पूछा तो उन भाईयों को भी धंकी दी जाती उपर से कि अगर आपको बनाना है तो बना उनी तो आप भटा दिये जाएगा यहां की स्ति है यह सथी आप चाहो तो मैं आपको भी वीडियो के अमाधित्म से आपको दिखा सकता हूं क्या यह सही है कि यह दो कि लोग आटा जो मेंने पाया रिकोडिंग में उनके वाईड में भी ए इसमें कुछ नहीं कह सकता है तो क्योंकि हैं आप सत्यता देख जो हैं इसलिए हम आपने जो देखा हूँ उसका आपता समधन करते हैं जी सर धन्नवास